हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर engineering mathematics बीएससी। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ पे जो आई पे यहाँ पे जाके मेरे Complex Analysis के प्रीवियस वीडियोस आप देख सकते हैं। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने पढ़ाने वाला हूं कि जो Essential Singularity होती है उस पर रेसिड्यूज कैसे निकालते हैं। स्टूडेंट को बहुत प्रॉब्लम होती है असेंशियल जो हमारे पास सिंगुलरिटी वाले जो क्वेश्चंस होते हैं उसका रेसिड्यूज निकालने में बहुत प्रॉब्लम होती है, तो कैसे हम करते हैं वो मैं आज आपको बताने वाला हूं। पर इससे पहले मेरे जो सिंगुलरिटी वाले वीडियोज हैं वो आप आई पे जाके देख लेंगे तो ये आपको बहुत अच्छा समझ में आएगा। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पे, स्टूडेंट यहाँ पे हमारे पास क्या हो रहा है, z is equal to z zero is essential singularity of f z, then the best way of finding residues of at z is equal to z0 by the expansion of fz। जब भी हमारे पास z is equal to z0 पे Essential Singularity होती है तो उसका जो रेसिड्यूज होता है उसको हम एक्सपेंशन से बहुत इजीली निकाल सकते हैं। सो हम उसका एक्सपेंशन करेंगे और जो coefficient of one by z होगा वो उसका क्या हो जाएगा, Residue हो जाएगा, है ना। इसमें जब हम लॉरेंट सीरीज एक्सपेंशन करते हैं तो हमारे पास ये टर्म आती है और ये वाली टर्म आती है, तो ये वाला जो पोर्शन होता है ये हमारे पास क्या देता है, Essential Singularity और देता है। और इस एक्सपेंशन के अंदर जो coefficient of one upon z minus z zero power one होगा उसका कोफिशिएंट हमारे पास जो होता है वो हमारे पास क्या होता है, इसका रेसिड्यूज होता है at z is equal to z zero. मतलब क्या होता है, z is equal to z zero पे अगर हमें इसका Residue निकालना है तो इस एक्सपेंशन के अंदर one upon z minus z zero का जो कोफिशिएंट होगा वो इसका क्या होगा, Residue होगा। कैसे होगा मैं आपको समझाता हूं, है ना। पर सुना Essential Singularity क्या होती है इसके बारे में प्लीज आप IT पे जाके देख लेंगे, then it will be good, right. तो इसमें हमारे पास find the residues of f z is equal to e की पावर z, तो हमें कुछ नहीं करना at z is equal to zero. तो इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए, <clears throat> इसमें हम क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, f z is equal to e की पावर, इसमें ई की पावर वन बाय जेड लेंगे एंड इसको खोलेंगे हम, राइट। तो हम जानते हैं one plus one by z plus one upon two factorial one upon z square, इस तरह से हम इसको खोलते हैं। और सुनिए यहाँ पे जो coefficient of one by z आता है, coefficient of one by z कितना आ रहा है, वन आ रहा है, तो इसका जो रेसिड्यूज आएगा, इसमें residues at z is equal to zero, e की पावर वन बाय जेड की जो वैल्यू होगी वो कोफिशिएंट ऑफ क्या होगा, one by z, coefficient of one by z, और ये हमारे पास इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, वन आ रही। तो सुनिए हमारे पास क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा, राइट। तो बहुत इजीली आप यहाँ पे निकाल सकते हो। हम जानते हैं ई की power one by z, z is equal to zero पे Essential Singularity देता है, राइट। तो इसका जो रेसिड्यूज होगा वो coefficient of one by z से निकाल सकते हैं, क्लियर। एक और क्वेश्चन लेते हैं इसमें, जैसे हमारे पास दे रखा है कि sine one by z at z is equal to zero पे इसका रेसिड्यूज निकालना है। तो इसमें क्या करेंगे, साइन वन बाय जेड का हम एक्सपेंशन करेंगे और हम जानते हैं इसका जो एक्सपेंशन होता है वहां पे क्या आता है, इसमें z माइनस मतलब one upon three factorial, right, one upon z cube, ये हमारे पास इसका एक्सपेंशन आता है। और इसमें coefficient of one by z हम जानते हैं कि residues of z is equal to zero, sine one by z is equal to हमारे पास क्या होगा, coefficient of one by z that is equal to, यहाँ पे coefficient of one by z कितना आएगा वन, तो ये इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। बहुत इजीली आप इस तरह से निकाल सकते हैं। इसमें एक और क्वेश्चन देखते हैं। जैसे हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है, क्या दे रखा है, z is equal to यहाँ पे सिंगुलरिटी आ रही है z is equal to minus three, तो z is equal to minus three पे इसका Residue निकालना कैसे करेंगे, तो इसमें क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, यहाँ पे हमारे पास जो एफ जेड दे रखा है उसमें हम क्या करेंगे, हमें यहाँ पे z is equal to minus three पे निकालना, इसका मतलब ये हुआ कि हमें z प्लस थ्री का कोफिशिएंट देखना पड़ेगा, राइट। Z प्लस थ्री का जो कोफिशिएंट होगा है ना, one upon z plus three का जो कोफिशिएंट, अगर z is equal to zero पे बोलता तो वन अपॉन z का कोफिशिएंट, और z is equal to minus three बोल रहा मतलब one upon z plus three का कोफिशिएंट जो होगा वो इसका क्या होगा, Residue होगा, क्योंकि यहाँ पे जो सिंगुलरिटी है वो कौन सी, Essential Singularity, राइट। तो इसमें कैसे करते हैं, यहाँ पे ये आएगा हमारे पास z प्लस थ्री का होल स्क्वायर, राइट। इसको खोलेंगे तो इसमें ये आएगा टू z प्लस थ्री आएगा, देन हम जानते हैं वन अपॉन थ्री फैक्टोरियल ये आता है हमारे पास, इसमें यहाँ पे साइन साइन जेड की सीरीज निकालते हैं हम लोग, राइट। तो ये आएगा two upon z plus three का होल क्यूब होता है, राइट। इस तरह से हमारे पास आ, इस टर्म जाती है, राइट। हम जानते हैं स्टूडेंट, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि साइन जेड की जो सीरीज होती है वो क्या होती है स्टूडेंट, ये आता है z minus z cube upon three factorial plus z five upon है ना फाइव फैक्टोरियल, ये हमारे पास इसकी सीरीज आती है, राइट, है ना। तो z की जगह हम यहाँ पे two upon z plus three रख रहे हैं, क्लियर है। अब इसको इसको मल्टीप्लाई करिए तो इसमें हमारे पास जो एफ जेड आएगा वो क्या आएगा, इसमें जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा टू जेड प्लस थ्री से जेड प्लस थ्री एक कैंसिल हो जाएगा, एक बच जाएगा, और इसको कैंसिल करेंगे तो ऊपर आएगा एट, नीचे आएगा सिक्स, है ना, थ्री फैक्टोरियल की वैल्यू सिक्स होती है, और जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इसमें ये क्यूब आएगा और ये स्क्वायर आएगा, तो ये आएगा one upon z plus three आएगा, है ना, और ये सब चलता जाएगा, राइट। अब हम जानते हैं कि residues at z is equal to minus three of f z, है ना, ऑफ एफ जेड जो आएगा वो आएगा हमारे पास कॉफिशिएंट ऑफ क्या आएगा इसमें one upon z plus three. इसमें मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये फार्मूला जो होता है ये सिर्फ हमारे पास Essential Singularity के लिए होता है, क्योंकि sine one upon z type का जो होता है वो हमेशा Essential Singularity देता है, इसलिए मैंने बता चुका हूँ कि IT पे जाके एक बार Essential Singularity समझ लीजिए, राइट, तो आपको ये बहुत इजीली समझ में आएगा। तो इसमें coefficient of one by z one upon z plus three जो आ रहा है वो हमारे पास माइनस का एट बाई सिक्स आ रहा है, माइनस का एट बाई सिक्स का मतलब होता है माइनस का फोर बाई थ्री, तो इसमें हमारे पास बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये करेक्ट हो जाएगा, राइट। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। इसमें एक और एग्जाम्पल समझने की कोशिश करिए। हमारे पास दे रखा ई की power minus two z cube और हम जेड क्यूब और हमें बोला जा रहा है कि f z z is equal to zero पे इसका रेसिड्यूज निकालिए, राइट। तो इसमें क्या करेंगे, वही सेम हमारे पास क्या दे रखा f z is equal to हमारे पास दे रखा ई की power minus two upon z cube, इसमें इसका सीरीज निकालेंगे तो हम जानते हैं वन माइनस ये आएगा two upon z cube into one upon one factorial plus ये आएगा हमारे पास वन अपॉन टू फैक्टोरियल, है ना, या माइनस आ रहा तो अल्टरनेट प्लस माइनस चलेगा, टू अपॉन जेड क्यूब का होल स्क्वायर आएगा, राइट। तो हम जानते हैं सुन यहाँ पे हमारे पास इसका जो रेसिड्यूज होता है ना, residues at z is equal to zero, f z की जो वैल्यू होती है वो हमारे पास होता है coefficient of one upon z, क्योंकि Essential Singularity है यहाँ पे z is equal to zero पे इसकी, राइट, है ना।
तो इसमें यहाँ पे हमारे पास coefficient of F one by Z आएगा और coefficient of one by Z यहाँ मिल ही नहीं रहा है, तो इसकी जो यहाँ पे Residue आएगा वो क्या आएगा, जीरो आएगा। भैया अगर आपको मिलेगा तो रखोगे, जब मिल ही नहीं रहा वन अपॉन जेड का कोफिशिएंट तो इसका जो Residue आएगा वो हमारे पास क्या आएगा, जीरो आएगा। तो इस तरह से यहाँ पे इसको हम सॉल्व करते हैं। अगर coefficient of one by Z मिलता तो ठीक है, नहीं मिलता तो हम इस तरह से करें। इसमें z is equal to minus one पर आपको इसका Residue पूछा जा रहा है, तो कैसे करेंगे इसमें, ये भी क्वेश्चन हम इस टाइप से कर सकते हैं, है ना। तो F Z is equal to हमारे पास क्या होगा इसमें, ध्यान दीजिए इसका कैसे करेंगे, F Z is equal to, है ना, F Z is equal to ये आ रहा है हमारे पास cos one upon Z plus one आ रहा है, राइट। इसको खोलेंगे तो यहाँ पे हमारे पास इसकी वैल्यू क्या आएगी, F Z is equal to, इसमें जब खोलेंगे इसको तो हमारे पास यहाँ पे इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी one upon one minus one upon Z plus one का होल स्क्वायर, राइट, प्लस ये आएगा one upon Z plus one का पावर फोर, राइट, और ये अपॉन यहाँ फोर फैक्टर आता है और यहाँ पे हमारे पास टू फैक्टर आता है, राइट। तो ये हमारे पास इसकी सीरीज आती है, है ना। पर सुन यहाँ पे भी हमारे पास क्या होगा, इसका Residue निकालेंगे, right. Residues at z is equal to minus one F z, इसमें यहाँ पे हमारे पास जो वैल्यू आती है वो आती है coefficient of one upon z plus one आ रहा है, पर इसमें coefficient of one upon z plus one आ ही नहीं रहा, तो यहाँ पे इसका जो Residue आएगा वो क्या आएगा, जीरो आएगा। तो इसमें डी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं, राइट। सो स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं। सो स्टूडेंट लास्ट में मेरे वीडियोस आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेरे जो Short Trick के वीडियो जो मैं नए वाले चैनल पे अपलोड कर रहा हूँ वो आप देख सकते हैं। सुनिए मेरे Complex Analysis की पूरी प्लेलिस्ट है जहां पर मैंने मैक्सिमम वीडियोस अपलोड कर रखे हैं। इसलिए ये दोनों मेरे चैनल है, ये मेरा नया चैनल है और ये मेरा पुराना चैनल है। So thank you so much for watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। Thank you so much, bye bye.